Hello friends, welcome to my channel ChArTiST ArTiST. Thirtieth May nifty50 की Expiry है, क्या Bada Move Aayega? एक्सपेक्टेड तो है कि एक Bada Move आ रहा है गाइस। मैं बताता हूँ चार्ट के ऊपर, चार्ट देखिएगा तब लेवल में दिखा दूंगा। Welcome to my videos. Disclaimer, global sentiment neutral to bearish side है। आ, मैंने जैसे कल बताया था, ये डाउ जोन नीचे गिरा है, 38,500 तक आ गया है। और अगर आप आ, देखोगे तो चेंजेस में सब रेड है, मतलब सभी जगह पे बेरिशनेस है आज। आ, कोई मार्केट ऐसा नहीं जो बुलिश है, सब बेरिश है। आ, वो माई व्यूज़ में मैं एडवांस डिक्लाइन भी बताऊंगा आपको। तो थोड़ा एक बेरिश मूव आ रहा है अभी, मैं बताता हूँ नेक्स्ट आगे चार्ट पे। करेंसी अभी भी वीक है, कमोडिटीज़ न्यूट्रल टू थोड़ा वो बेरिश हुआ है, बट न्यूट्रल टू बेरिश है। F I D I data की बात करें तो गाइस, डी I ने 13,000 के करीब करीब बाइंग किया और सेलिंग किया 7,720 करोड़ का, तो मतलब नेट बाइंग आया 5,233 करोड़ का। और एफ आई आई का बाइंग आया है 14,162 करोड़ का, उसके सामने सेलिंग है बी ट्वेंटी थाउजेंड करोड़ का, तो मोटा मोटा उसका 6,000 के करीब उसका सेलिंग चला गया है। तो आज हमको वही प्रेशर देखने को मिला। जितने भी वेल नोन स्टॉक्स है फिफ्टी nifty50 के ये सब, वो सभी स्टॉक्स में बाइंग होल्ड है। अभी आप अगर डेटा चेक करोगे तो किसी में भी बाइंग नहीं चल रहा है NIFTY एफ आई के द्वारा। F I I selling start and D I my views, F I I selling start and D I buying. Nifty50 under pressure एक दिन और रह सकता है, फिर एक अपना लेवल आएगा तो शायद कल के दिन वो लेवल आ सकता है, मतलब कल का ही दिन है वो, कल के दिन वो लेवल अगर दिखा के बाउंस लेता है तो ही ये ट्रेंड सस्टेन करेगा। अदरवाइज जो इतने टाइम से अप ट्रेंड चल रहा था उसको एक डाउन ट्रेंड मिलने के चांसेस है। बट अपना एक लेवल है nifty50 के लिए 22,528 और BANKNIFTY का है फोर्टी एट टू सिक्सटी के करीब, one sixty, two sixty to one sixty. Today's technical concept वही में है, इसको मैं वापस दिखाऊंगा आपको इवनिंग स्टार को। H D F C bank ने एक लेवल तोड़ दिया पाँच सौ पंद्रह सौ बीस का, पंद्रह सौ आठ पे क्लोज दिया है। गिफ्ट NIFTY अभी सिक्स एटी थ्री पे, वो मैंने चेंज नहीं किया, सिक्स, ऑलमोस्ट सेवन हंड्रेड के नीचे चला गया है। इंडिया विक्स देखोगे तो twenty four point one seven five zero. और एडवांस डिक्लाइनिंग रेशियो की बात करें तो आज नाइन फिफ्टी फाइव स्टॉक एडवांस कर रहे थे और डिक्लाइनिंग स्टॉक थे थर्टीन हंड्रेड, तो मोटा मोटा बेरिश मार्केट रहा आज। यह है TECHNICAL CONCEPT मैंने दिखाया था, ये जो इवनिंग स्टार है मैं चार्ट पे दिखा देता हूँ गाइस।
वो एक नेगेटिव पैटर्न है, वो हर बार काम करता है, तो उसको सीख लीजिए। nifty50 के इंट्राडे में मैंने आज दो ही लेवल लिखे हैं। एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लिखा है 528 का, अगर मार्केट 500 को रिस्पेक्ट देता है और अगर वहाँ पे बुलिश कैंडल बनना चालू हो जाती है, दो तीन कैंडल बन जाए पाँच मिनट में, और एक अगर वो बाउंस करेगा ढाई पौने तीन बज के आजू बाजू, तो फिर एक कॉल ले सकते हो, वो ज़ीरो टू हीरो ट्रेड रहेगा, तब वहाँ पे एक कॉल आ सकता है। और उसका फर्स्ट इमीडिएट रेजिस्टेंस है बाईस आठ सौ और सेकंड रेजिस्टेंस रहेगा twenty two nine one two. तो शायद तीन सौ से चार सौ पॉइंट का फॉल है, और अगर 528 से बाउंस बैक करता है मार्केट तो 100 या 200 पॉइंट तक भी बाउंस कर सकता है, 700 तक। तो 600-700 पॉइंट पूरा, मतलब छः सौ, छः सौ पॉइंट का मूवमेंट होने का चांसेस है nifty50 में। BankNifty इंट्राडे एंड स्विंग, मैं जस्ट आपको एक डिस्क्लेमर दे देता हूँ इसके अंदर भी कि ये जो पैटर्न है इसमें ये फोर्थ टाइम आ रहा है स्विंग, चार बार बी ओ एस मिल गया वन आवर के टाइम पैटर्न में, तो ये चौथी बार आ रहा है और ये रिस्की रहता है। फर्स्ट सेकंड थर्ड टाइम तो ये बाउंस कर लेता है, बट ये फोर्थ टाइम आया तो अभी ये रिस्की कॉल रहेगा। यहाँ पे जो भी स्विंग लेना चाहते हैं रिस्की कॉल है, तो एक लॉट या ऐसा ही लेके ट्रायल ले सकते हैं। अगर वो सस्टेन करेगा तो ही सेकंड लॉट करना, बट ये फोर्थ टाइम है तो मैं सजेस्ट भी नहीं कर रहा हूँ आपको। आप मार्केट को देख के ट्रेड करिएगा, नहीं तो यहाँ से एक बड़ा फॉल भी आ सकता है। अगर नहीं सस्टेन किया इस बार तो एक बड़े फॉल की तैयारी है। इसका first immediate resistance forty eight eight eighty, second resistance forty nine thousand और थर्ड रेजिस्टेंस रहेगा forty nine two fifty. My motto is to reduce numbers of loss making retail traders. Five percent, five percent improvement can be a big achievement for me. Levels on chart, तो गाइस चलो चलते हैं चार्ट के ऊपर। तो ये हम BankNifty के चार्ट पे आ गए गाइस, और ये वीकली टाइम फ्रेम में है। अ, अगर मार्केट आज 615 के ऊपर क्लोजिंग दे देता तो एक कंटिन्यूएशन सोच सकते थे अपर साइड, बट मार्केट अभी भी थोड़ा डाउन साइड है। तो ये दो लेवल है जो 266 का और एक लेवल है 165 का, ये दोनों सपोर्ट लेवल है। अगर मार्केट कल यहाँ कहीं खुलता है और वापस बाउंस लेता है, स्ट्रॉन्ग बाउंस होना चाहिए ये, तो ही हम बोलेंगे कि ये ट्रेंड चेंज हो गया। अगर ये लेवल ब्रेक करके नीचे जाना चालू कर देगा तो थोड़ा रिस्की माहौल बन जाएगा। और ये जो करेक्शन आएगा इसके लिए भी मैंने लेवल लिख के रखे हैं गाइस, ये बड़े लेवल से हो सकता है आ भी जाएगा यहाँ तक, <clears throat> बट ये लेवल को सस्टेन करना चाहिए, नहीं तो आगे वाले टाइम में बहुत डिफ़िकल्टीज आ सकती है। मतलब मार्केट में एक बहुत बड़ा करेक्शन आ सकता है अगर इसके नीचे गया तो। इसके लिए हमें सेवेंथ जून तक का वेट करना पड़ सकता है, सिक्स जून सेवन जून तक का। अगर वो जो एफ आई आई के डेटा आएंगे, अरे सॉरी रेप आर बी आई के डेटा आएंगे, अगर उसमें कुछ गड़बड़ निकला तो फिर ये जो एक राइजिंग वेज का पैटर्न है, एक ये भी एक नेगेटिव पैटर्न है, इसके लिए थोड़ा डिफ़िकल्ट है मार्केट। बट यहाँ से अगर बाउंस कर लेता है तो एक बड़ा बुलिश मूव भी देखने को मिल सकता है। एक ट्रेंड लाइन जो चल रहा है उसके, उसको भी ब्रेक दिया है मार्केट ने। देखो ये जो ट्रेंड लाइन चल रहा था, ब्लैक कलर की डॉटेड लाइन्स दिख रही है गाइस, ये ट्रेंड लाइन चल रहा था <clears throat> उसको आज ब्रेक किया है वापस मार्केट ने। तो देखते हैं क्या करता है मार्केट, डेली टाइम फ्रेम पे जाते हैं। अच्छा, मैं आपको एक ये जो टेक्निकल कंसेप्ट में मैंने इवनिंग स्टार लिए हैं वो दिखा देता हूँ। ये, ये अपना इवनिंग स्टार था, उसको रिटेस्ट करने के बाद देखो मार्केट एकदम नीचे आ गया। और मैंने ये लास्ट टाइम जैसे हुआ था, ये देखो ये नेगेटिव पैटर्न हुई थी यहाँ पे, एक ट्वीज़र टॉप बनाया, उसके बाद में शूटिंग स्टार बनाया, उसके बाद में हैंगिंग मैन बनाया, three back to back negative pattern बनाया था। इस बार इसने बनाया है इवनिंग स्टार, वापस शूटिंग स्टार। तो देखना पड़ेगा कि अभी ये हैंगिंग मैन ऐसे कुछ बना देगा बाई चांस पहले घंटे में, तो ये हमको समझना पड़ेगा कि नेगेटिव हुआ है मार्केट। अदरवाइज यहाँ से बाउंस करने के 99% चांसेस भी है, यहाँ से भी बाउंस कर सकता है मार्केट। और नीचे वाले एक घंटे के टाइम फ्रेम में उसने हैमर भी बनाया हुआ है इक्विलिब्रियम के पास, तो ये एक बुलिश साइन है। अगर मार्केट इसके नीचे जाता है तो कंटिन्यू करेगा मार्केट 48,500 के नीचे। और अगर ये 613, ये 613 वाला 615 रखिए, 615 या कल का ये हाई जो मारा 624, 624 के ऊपर जाता है तभी बाय करिएगा। इन बिटवीन मार्केट फंस सकता है, थोड़ा टाइम स्पेंड कर सकता है BANKNIFTY में स्पेसिफिकली, क्योंकि एफ आई आई ने BANKNIFTY में सेलिंग किया है। बट मैं आपको एक अपोजिट डेटा दिखाता हूँ, उसने एफ आई आई ने NIFTY में बाइंग किया हुआ है और अच्छा खासा बाइंग है, तो हो सकता है कल NIFTY बाउंस कर ले। ठीक है गाइस, तो ये सिंबल्स हम देख के ट्रेड कर सकते हैं। और कल मैंने परसों के वीडियो में मैंने बोला था अगर ये लो टूटा 49,000 का तो मिनिमम 300 पॉइंट हम कैप्चर करेंगे। तो मार्केट ने अगर 300 पॉइंट नीचे सीधा 355 पॉइंट गैप डाउन ही खोल दिया था। जैसे ही यहाँ पे 49,000 पे पहुंचा मैंने इमीडिएट उसको शॉर्ट किया था और अच्छा खासा प्रॉफिट भी मिला है। उसके बाद में मार्केट ने कंटिन्यू कंटिन्यू नीचे तक आ गए, थ्री फोर हंड्रेड का लेवल दिखाया आज। मैंने बोला था ये सिक्स सिक्सटी फोर टूटा तो थ्री सिक्सटी तक का लेवल देखेंगे, बट फोर हंड्रेड तक ही गया। और फिर <clears throat> मैंने भी फिर थोड़ा प्रॉफिट रिटर्न दे दिया मार्केट और क्लोज़ किया। ठीक है गाइस, तो आज के एनालिसिस में इतना ही था। अगर आपको मेरा एनालिसिस अच्छा लग रहा हो प्लीज़ लाइक शेयर और सब्सक्राइब कीजिए और बाकी रिटेल ट्रेडरों को भी भेजिए। एक चीज़ मैं जो आपको दिखाना चाह रहा था एक बार दिखा देता हूँ एक क्लोज़ करने से पहले कि मार्केट ने हमें यहाँ पे एक बार देखो, मैं दिखाता हूँ यहाँ पे ब्रश कहाँ गया, ये जो है ये सॉरी ये बी ओ एस है, ये बी ओ एस है। फिर उसने दूसरी बार भी बी ओ एस बनाया, कहाँ बनाया, यहाँ बनाया। फिर वापस उसने बी ओ एस बनाया, तीसरी बार यहाँ बनाया ऊपर की साइड पे। सॉरी गाइस, कुछ दूसरा क्लोन हो गया। तीसरा बी ओ एस बनाया उसने यहाँ पे, और चौथा बी ओ एस जो बनाया है वहाँ पे बनाया है। ठीक है, तो ये चार बी ओ एस मतलब ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर मिले हैं हमको, फर्स्ट सेकंड थर्ड और फोर्थ, ये चार बी ओ एस हो गए। और पांचवी बार मार्केट ने उसका हाई अभी भी ब्रेक नहीं किया है। जनरली क्या हुआ है, जब भी मार्केट नीचे हायर लो बनाया है, यहाँ पे देखिए हायर लो बनाया मार्केट ने, फर्स्ट हायर लो बनाया, सेकंड हायर लो बनाया, थर्ड हायर लो बनाया, फोर्थ हायर लो बनाया, फाइव है यहाँ पे पांचवा हायर लो बनाया, छठा हायर लो बनाया, और यहाँ पे हायर हाई बनाते गया। यहाँ पे फर्स्ट हायर है, सेकंड हायर है, थर्ड हायर है, फोर्थ हायर है। बट अब की बार उसने लोअर हाई बनाया है, यहाँ पे, यहाँ पे लोअर हाई बनाया, और अभी मार्केट बीच में है, कंसोलिडेशन वाले फेज में। यहाँ पे अभी पाँच जून तक शायद <clears throat> मार्केट में कोई डिसीजन नहीं आ सकता, या तो कल ये एक गैप छोड़ के जो गया है मार्केट में, जस्ट दिखा ये जो फेयर वैल्यू गैप है यहाँ पे, ये एक फेयर वैल्यू गैप है यहाँ पे forty eight zero sixty eight तक मीडियन है वहाँ पे, और यहाँ पे ये जो है अपना एक लेवल है वन सेवेंटी एट, मतलब वन एटी मोटा मोटा, तो टू सिक्सटी से ये सब सपोर्ट एरिया है। मार्केट समहाउ अगर ये सस्टेन नहीं कर पाया और अगर नीचे जाता है तो आने वाले दिनों में अगर ये ये ट्रेंड लाइन जो ब्लैक कलर का ट्रेंड लाइन है उसको अगर मार्केट सस्टेन नहीं करेगा तो एक बड़ा फॉल आएगा। दो लेवल है guys, forty three thousand three thirty eight, forty two three seventy seven, market वहाँ तक भी जा सकता है। बट पहले यहाँ पे देखना पड़ेगा, इस मैंने ऑलरेडी लिखा था कि यहाँ पे एक कॉल लेना है, अगर यहाँ से निकल गया मार्केट तो फिर बड़ा फिफ्टी टू थाउजेंड का लेवल आएगा। पहले फिफ्टी थाउजेंड आएगा, रिटेस्ट करेगा, फिर फिफ्टी टू थाउजेंड आएगा, सीधा सीधा नहीं आने वाला। ठीक है गाइस, तो अगर आपको मेरा एनालिसिस अच्छा लग रहा हो प्लीज़ लाइक शेयर और सब्सक्राइब करिए और बाकी सभी रिटेल ट्रेडरों को भी भेजिए जिससे हम उनका लॉस कम कर पाए। Thank you.